Good morning. आज 25 अप्रैल 2023 है। आज के जितने भी Current affairs के क्वेश्चन हैं वो सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आज का मोटिवेशन, प्रश्न पूछो, इससे जिज्ञासा बढ़ेगी और जहाँ जिज्ञासा होती है वहीं से ज्ञान का उद्गम होता है। आज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, किस पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था? Option A Pataliputra, option B Kannauj, option C Delhi, option D इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन ssc 2011 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। आज का पहला क्वेश्चन है, पोर्ट सूडान से लगभग 500 फंसे हुए भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए किस ऑपरेशन को शुरू किया गया है? हाल ही में पोर्ट सूडान से लगभग 500 फंसे हुए भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया है। ऑपरेशन कावेरी भारतीय जहाज़ों और विमानों द्वारा किया जा रहा है, जिन्हें पोर्ट सूडान भेजा गया है। सेना और अर्धसैनिक बलों के बीच लड़ाई के कारण सूडान हिंसा का सामना कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व टीकाकरण सप्ताह कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष विश्व टीकाकरण सप्ताह अप्रैल के अंतिम माह मनाया जाता है। इस वर्ष 24 से 30 अप्रैल तक मनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य लोगों को टीके से रोकी जा सकने वाली बीमारियों से बचाने के लिए आवश्यक सामूहिक कार्रवाई को उजागर करना है। इस सप्ताह का उद्देश्य टीकाकरण के लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और लोगों को टीका लगवाने के लिए प्रोत्साहित करना है। इस वर्ष इसकी थीम है the big catch up. Next question है, किस राष्ट्रीय उद्यान द्वारा सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया गया है? हाल ही में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान द्वारा सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया गया है। मध्य प्रदेश के भोपाल में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान ने अपने परिसर में सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। मध्य प्रदेश की सीमा पाँच राज्यों से उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान से लगती है। क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश भारत का दूसरा बड़ा राज्य है। पहला, सबसे पहले नंबर पर आता है राजस्थान। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल है। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय हाईकोर्ट जबलपुर में स्थित है। मध्य प्रदेश के विश्व धरोहर स्थलों में खजुराहो के मंदिर, सांची स्तूप और भीमबेटका की गुफाएं स्थित है। मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में प्रत्येक 12 वर्षों में कुंभ के मेले का आयोजन किया जाता है। मध्य प्रदेश की मुख्य नदी नर्मदा है, जिसका उद्गम अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है।
मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों में कान्हा किसली, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार, कूनो नेशनल पार्क आदि स्थित है। मध्य प्रदेश में कुल 53 जिले हैं। अभी नया जिला वर्तमान में मऊगंज को बनाया गया है। 4 मार्च 2023 को इसको जिला बनाया गया। मध्य प्रदेश में कुछ जनजातियाँ भील, गोंड, बेगा, भारिया, कोरकू निवास करती है। मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष बरगद है। राजकीय पक्षी दूधराज है। राजकीय पशु बारहसिंगा है। राजकीय खेल मलखम्ब है। विश्व का पहला गो अभ्यारण्य कामधेनु गो अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के आगरमालवा जिले की सुसनेर तहसील में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार्सिलोना खिताब किसने जीता? हाल ही में बार्सिलोना खिताब कार्लोस अल्कराज द्वारा जीता गया। Spanish tennis star Carlos Alcaraz ने लगातार दूसरी बार ये खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 120 वंदे भारत ट्रेनें कहाँ बनाई जाएगी? 120 वंदे भारत ट्रेनें लातूर महाराष्ट्र में बनाई जाएगी। भारत की महत्वाकांक्षी रेल विकास योजना के तहत महाराष्ट्र के लातूर में रेल कोच फैक्ट्री में 120 वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण किया जाएगा। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे है। महाराष्ट्र के राज्यपाल रमेश बैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खोंगजोम दिवस कहाँ मनाया जाता है? खोंगजोम दिवस मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने 23 अप्रैल 2023 को खोबांगचिंग खोंगजोम युद्ध स्मारक परिसर में 132वें खोंगजोम दिवस 2023 के आयोजन में भाग लिया। 1891 के एंग्लो मणिपुरी युद्ध के दौरान मणिपुर की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ते हुए सर्वोच्च बलिदान देने वाले मेजर पाओना ब्रजबासी सहित वीर मणिपुरी योद्धाओं को सम्मानित करने के लिए दिन मनाया जाता है। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह है। मणिपुर की राज्यपाल अनुसुईया उइके है। खोंगजोम दिवस के साथ ही मणिपुर में यशांग उत्सव भी मनाया जाता है। मणिपुर की सीमा नागालैंड, मिजोरम और असम से मिलती है। मणिपुर में प्रसिद्ध लोकटक झील स्थित है। इस झील में दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। आज का क्वेश्चन था, किस पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कन्नौज। कन्नौज पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट इन तीनों के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था और इस त्रिपक्षीय संघर्ष में गुर्जर प्रतिहारों की अंतिम रूप से विजय हुई थी।